आज की इस एपिसोड में हम डिसकस करने वाले हैं बेदानता स्टॉक के बारे में यहां देखेंगे कि इसके जो quarterly result रहे थे वो below the expectation रहा था net profit 61% के decline दिखे थे जिसके बाद स्टॉक में 4% का downtrend दिखा लेकिन उसके तूरंत बाद राजस्तान oil block की एक news trend हुई जहां 10 year के जो deal थे वो extension होते हुए दिखा और उसके बाद देखेंगे कि overall trend इस stock का technically बदलते हुए दिखा जहां stock में 4% तक की downtrend दिखी थी अगेन stock 20MA के उपर 287 पे trade हो रहा है जो major rejection जोन रहा है वो 292 के near around का रहा है तो 292 के उपर sustain करे तो अगेन एक opportunity दिख रहा है लेकिन with a small quantity चुकि consolidation देखेंगे 276 to 295 के बीच में दिख रहा है तो जो investor है हमने कहा उनको panic करने की गलती नहीं करना है बेदानता ही नहीं बलकि जितने metal stock हैं सभी below the expectation result रहा है GSW Steel, Tata Steel और बेदानता जैसे सभी stocks में downtrend दिखेंगे हैं यहां आप देखेंगे कि इसका trend जो है weekly trend more than 2% का uptrend है और इस समय तो underperform ही है लेकिन हमने कहा था कि 248, 50 के आसपास के levels भी एक major support है तो investor बिलकुल panic selling नहीं करेंगे क्योंकि panic selling में loss ही होता है और जो already जिनकी buying 270 के आसपास की है तो 292 पे small quantity अगर है तो full profit book करें चुकि इस समय middle sector थोड़ा weak लग रहा है earnings बिलकुल favorable नहीं रहा है और अगर आप hold करते हैं तो इस समय देखें तो जो low रहा है 276 के नीचे के SL को follow करेंगे और long 300, 320 तक के levels दिख सकता है जिस परकारसे के strong pullback downside के price से देखने को मिला है